दोस्तों आज की इस वीडियो में हैं आप सभी को बताने वाले हैं कि यदि आपके मुबाइल में भी आपने एक से ज़्यादा जीमेल एकाउंट को लॉगिन कर रखा है और आप अपने किसी भी जीमेल एकाउंट को डिलीट करना चाते हैं तो किस प्रकार डिलीट करेंगे इ इस वीडियो को लाज तक जरूर देखिए नमस्कार दोस्तों मेरे नाम आसीस और आप सभी का हमारे इस नए वीडियो में बहुत-बहुत स्वागत है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं सिंपल सबसे पहले आप सभी को करना क्या है जीमेल एकाउंट अपना ओपन करना है ओपन करने के बाद इस तरीके से आप सभी के सामने होम पेज दिखाई देगा आप सभी के इस तरीके से दिखाई देगा आप सभी को लोगो वाले आप संपर क्लिक करना है लोगो वाले आ अब आने लगा तो आप सभी को Google account के option पर क्लिक कर लेना है जैसे आप Google account के option पर क्लिक कर लेंगे यहाँ पर यहां पर अब सभी को मिल जाएगा और नीचे आने के बाद यहाँ पर और नीचे आने के बाद यहां पर नीचे आएंगे तो यहांप एक option आप सभी को मिल जाएगा यहाँ पर और नीच आएंगे तो यहाँ पर एक option आप सभी को मिल जाएंगे delete a Google services का यह देखिए यहाँ पर delete a Google services के option एक मिलेगा लेकिन यहाँ पर आपको नहीं क्लिक करना है delete your google account का option पर आप सभी को क्लिक करना है तो यहाँ पर और स्कॉल करते बिनीच आएंगे को simple सा करना क्या होता है आपका जो भी Gmail account आप delete कर रहे हैं उस Gmail account का यहाँ पर आप सभी को password डालना होता है क्योंकि password इसलिए मांगता है कि माल लिजिए कि वो verify करता है कि आपका ये account है कि नहीं तो इसके लिए आप सभी को password यहाँ पर डालना है आप दोस्तों simple से करना क्या है यहाँ पे password डाल लेना है password डालने के बाद next के option पे click कर देना है जैसे आप next के option पे click कर देंगे तो यहाँ पे आगे का यह loading लेगा और password आपको 100% correct डालना है अगर आप password गलत डालेंगे तो यह trick work नहीं करती है तो आपको password जो है वो सही डालना है तो इसके बाद देखिए download यो data data का option आ रहा है अगर आप data download करना चाहते हैं तो यहाँ पे click करके download भी कर सकते हैं फिराल मुझे data download नहीं करना है इसके बाद पर नीचे आना है और यहाँ पर बहुत सारी चीजे आपको दिखाए देंगी यह conversation will be delete यह सारा कुछ जो है delete हो जाएगा यह सारा कुछ जो आपके सामने लिखके आगा है तो यहाँ पर check box आपको दो दिखाए देंगे आप डिलीट कर रहा है उस एकाउंट को यहाँ पर देखिए delete हो गया है अगर आप recover करना चाहते है तो recover भी कर सकते हैं यह देखे recover your account का option भी आ रहा है यह यह पर deleted का option भी आ रहा है यह देखे यहाँ पर deleted का option आ रहा है तो उसके लिए आप सभी को थोड़ा समय लगता है एक से दो महीने कम से कम लगते हैं तो दो महीने बाद ही मैं आप सभी को कहता हूँ कि दो तीन महीने बाद आप चेक करिएगा तो एकाउंट आपका डिलेट हो चुका होगा तो दोस्तो इस प्रकार आप सभी अपने जीमेल अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आयो तो करपा करके इस वीडियो को लाइक करें अपने सभी दोस्तों साथ सेयर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब लिएकर प्रीज सब्सक्राइब जरूर कर लिजे हमारे चैनल को साथ पर नौडिक्सन बिल को और नौडिक्सन पर आउन जरूर कर लिजे आज केस वीडियो में दोस्तो इतना है थैंक्स फॉर वाचिंग मैं वीडियो जै हिंद वंदे मात्रम बाई बाई दोस्तो